हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब और क्या हो रहा है आपकी गार्डनिंग में? फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। और इस टाइम पर हम सभी की गार्डनिंग अच्छी चल रही है क्योंकि मानसून आ चुके हैं, बारिश हो रही है हर जगह पर बहुत अच्छी तरीके से, इसलिए जो है हमारे प्लांट भी खुश हैं और हम भी खुश हैं। फ्रेंड देखिए, मैं एक प्लांट आपके साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए, आप लोग देख के पहचान तो गए होंगे, ये मॉन्स्टेरा का प्लांट है। ये मेरे भाई हैं, उनके घर पर ग्राउंड पर लगा हुआ है। देखिए, ये जामुन का पेड़ है। जामुन के पेड़ पर ये पूरा प्लांट ऊपर तक चढ़ गया है और बहुत ही बड़ा हो गया है। बहुत इसकी लीव्स बहुत बहुत बड़ी हैं, काफ़ी बड़ी लीव्स। ये देखिए, ऊपर टॉप तक गया हुआ है ये प्लांट। जामुन का बहुत बड़ा, बहुत भारी पेड़ है, उस पर ये पूरा लिपटा हुआ है। इसकी आप रूट्स देख सकते हैं, कितनी रूट्स हैं जो पेड़ पर लिपटी हुई हैं, इसके पेड़ के तने पर, जड़ पर लिपटी हुई हैं सब। ये देखिए कितना खूबसूरत प्लांट है फ्रेंड, देखने के काबिल प्लांट है ये, बहुत ही खूबसूरत प्लांट है फ्रेंड। इसी प्लांट से मैं एक कटिंग लाई हूँ ग्रो करने के लिए, एक कटिंग लगाने के लिए मैं लाई हूँ भाई के घर से। तो वो मैं आज आपको मैं इसको लगाकर, कटिंग को लगाकर दिखाऊंगी कि मॉन्स्टेरा की कटिंग किस तरह से लगाई जाती है फ्रेंड। ये एक कटिंग उन्होंने मुझे दी है और मुझे कुछ स्पाइडर के प्लांट्स दिए हैं उन्होंने उन्होंने वो भी मैं आज लगाऊंगी। और देखिए, आप देख सकते हैं कितनी बड़ी बड़ी लीफ हैं। ये लीफ तो फिर भी छोटी हैं, वहाँ पर जो प्लांट के ऊपर जो चढ़ा हुआ है प्लांट, तो उस पर आप देखें उसकी लीफ बहुत बड़ी बड़ी हैं। ये न्यू लीव्स हैं इसलिए थोड़ी छोटी हैं। ये ये देखिए, आप देख सकते हैं सारी न्यू लीव्स हैं इसमें निकली हुई। और ये देखिए कितनी अच्छी रूटिंग इसमें हो रखी है। ये पेड़ पर पूरा लिपटा हुआ था, ये जड़ें जो हैं उसमें पेड़ में टच थी, पेड़ जो ये जड़ें जो हैं पेड़ को पकड़ रखा था। जामुन के पेड़ की छाल जो होती है उसमें ये अंदर घुसी हुई थी, तो उनने उन्होंने मुझको काट कर दिया है, ये निकाला है। तो देखिए आप जड़ें देख सकते हैं, जड़ें हैं तो इसलिए ये जो है इसका अगर इतना इतना हम लोग काट के इतना पार्ट भी लगा देंगे तो ये भी ग्रो हो जाएगा। दो तीन पीस में मैं इसको काट कर लगाऊंगी, कट करके इसका जो ये स्टेम है इसको लगाऊंगी और बाकी ऊपर का जो पार्ट है उसको अलग ग्रो करूँगी मैं, वो कटिंग अलग लगाऊंगी मैं। तो आप देख सकते हैं ये जगह जगह से नोड एरिया इसमें है, नोड एरिया से जो है रूटिंग भी हो रही है और उसमें छोटे छोटे से किल्ले टाइप के निकल रहे हैं, छोटे से मतलब वहाँ पर से पत्ता निकलेगा इसका। ये देखिए आप देख सकते हैं हर नोड एरिया के पास से जो है वो ग्रोथ होती है पत्तों की। तो देखिए ये कितने बड़े बड़े से पत्ते हैं, कितना हेल्दी प्लांट है ये, काफ़ी हेल्दी है क्योंकि ग्राउंड पर लगा हुआ है फ्रेंड। ग्राउंड पर लगे हुए प्लांट्स जो हैं बहुत हेल्दी होते हैं। ये देखिए स्पाइडर के कुछ प्लांट्स उन्होंने मुझे दिए हैं, तो ये भी काफ़ी हेल्दी हैं, काफ़ी बड़े बड़े से, ये सब ग्राउंड पर लगे हुए हैं। ये उसी पेड़ के, जामुन के पेड़ के आसपास फर्न है और स्पाइडर प्लांट्स वगैरह सब हैं। किसी टाइम पर मैं उनका गार्डन भी, ग्राउंड का गार्डन है, काफ़ी अच्छा और ब्यूटीफुल गार्डन है, मैं आपके साथ शेयर करूंगी उनका गार्डन भी। लेकिन अभी फ़िलहाल आपको मैं ये प्लांट्स दिखा रही हूँ। ये प्लांट्स स्पाइडर के हैं, इसमें देखिए रनर भी निकले हुए हैं छोटे छोटे से, तो इसको मैं ग्रो करूँगी।
ये देखिए, पहले मैं इसकी ये जो ज़्यादा बड़ी पत्तियाँ हैं, जो ज़रूरी नहीं है जिन पत्तियों का रखना, उन पत्तियों को को मैं कट करके निकाल रही हूँ। क्योंकि ज़्यादा पत्तियाँ क्या करना है, कटिंग है ये ये पत्तियाँ हो सकता है आगे जाके मुरझा जाएँ, सूख जाएँ। और अगर नहीं सूखेंगी तो कोई बात नहीं है, ये ग्रो हो जाएँगी। और नहीं अगर ये पत्तियाँ मतलब मुरझा गई तो इनको काट के वैसे भी निकालना पड़ेगा फ्रेंड। इनको काट के मैं बाद में निकाल दूँगी। अभी तो ये बहुत तरोताज़ा हैं, बहुत अच्छी हैं पत्तियाँ, इसलिए मैं इनको नहीं हटा रही हूँ। जो ज़्यादा हैं, बहुत फैली हुई इधर उधर निकली हुई हैं, उन पत्तियों को मैं काट कर निकाल दूँगी फ्रेंड। ये देखिए इस तरह से मैंने एक पत्ती को निकाल दिया है, जो काफ़ी फैली हुई थी, काफ़ी जगह घेर रही थी, तो इसलिए मैंने इसको निकाल दिया है। ये देखिए मैंने इसके लिए जो है पार्टिंग पॉटिंग मिक्सचर तैयार किया है फ्रेंड। तो आप देख सकते हैं इसमें मैंने जो है फिफ्टी परसेंट के करीब जो है गार्डन सॉइल ली है और बाकी और थोड़ा सा कंपोस्ट मैंने ये टी लीफ का, यूज़ टी लीफ का कंपोस्ट मैंने कुछ टाइम पहले तैयार किया था, तो वो मैं कंपोस्ट भी इसमें थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ। और मैंने अच्छी खासी इसमें सैंड मिलाई है, क्योंकि कोई भी कटिंग लगाने के लिए सैंड का होना बहुत ज़रूरी है। आप कटिंग को खाली सैंड में भी लगा देंगे तो भी ग्रो हो जाएगी और मिट्टी जो है सैंड मिलाने से काफ़ी अच्छी हो जाती है, जिससे हमारा ड्रेनेज सिस्टम अच्छा रहता है, पानी रुकता नहीं है, पानी अच्छी तरीके से निकल जाता है। आप लोग देख सकते हैं वाइट वाली सैंड हमारे यहाँ आती है, कंस्ट्रक्शन सैंड है ये, और ये मैं इसमें मिलाती हूँ मिट्टी में। और मैंने थोड़ा सा इसमें फंगिसाइड मिलाया है, थोड़ा सा मैंने एप्सम सॉल्ट मिलाया है और थोड़ा सा मैंने मिलाया है इसमें एन पी के। थोड़ा थोड़ा सा मैंने सब मिलाया है, काफ़ी कम क्वांटिटी में, क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी में कटिंग्स में ज़रूरत नहीं होती है कोई खाद वगैरह मिलाने की, तो आप सिंपल मिट्टी में भी ग्रो कर सकते हैं। और अगर चाहें तो थोड़ा सा कोई कंपोस्ट दे सकते हैं, इसलिए मैंने टी लीफ कंपोस्ट मेरा बना हुआ था वो मैंने मिक्स किया है इसमें। और ये देखिए, ये मेरी सूखी हुई नीम की पत्तियाँ हैं, ये काफ़ी टाइम से मेरे पास रखी हुई थी, ये एक साल से ज़्यादा हो गया है इनको रखे हुए, बहुत पुरानी पत्तियाँ हैं। ये मैंने खाद बनाने के लिए रखी थी, पत्तियों की खाद, लेकिन ये अच्छी तरीके से गल नहीं पाई हैं, डी डीकम्पोज नहीं हुई हैं ये, जबकि मैंने काफ़ी चीज़ें इसमें मिलाई, मैंने दही का पानी और बहुत सारी चीज़ें मैंने इसमें डाली हैं, लेकिन ये पानी सूख जाने की वजह से ये पत्तियाँ जो हैं वो गल नहीं पाई हैं सही से। लेकिन मैं इस तरह से इनको यूज़ कर रही हूँ। मैं अपने प्लांटर में नीचे होल पर गिट्टियाँ वगैरह रखने के बाद में थोड़ी सी पत्तियाँ डाल देती हूँ। ये आगे चल के ये डिकम्पोज हो के बहुत अच्छा कंपोस्ट तैयार हो जाएगा और अंदर ही अंदर हमारे प्लांट को इससे ताकत मिलती रहेगी फ्रेंड। ये देखिए मैं मिट्टी सब इसमें भर रही हूँ। बहुत अच्छी सैंडी सॉइल मैंने तैयार की है ताकि हमारे प्लांट्स को कोई दिक्कत ना हो और पानी इसमें रुके ना और अच्छी तरीके से पानी ड्रेन आउट हो जाए हमारे पॉट से। अभी मिट्टी थोड़ी गीली भी है क्योंकि बारिश हो रही है, जो मेरे पॉट्स में मिट्टी भरी रखी थी तो वो खुले में रखे हुए थे तो वो भीग गई थी मिट्टी, तो इसलिए मिट्टी थोड़ी गीली है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से एक स्पाइडर का प्लांट मैंने लगा दिया है।
तो देखिए फ्रेंड, एक ये प्लांट लगकर रेडी हो गया है मेरा स्पाइडर का, और दो प्लांट और हैं, उन्होंने तीन प्लांट मुझे दिए हैं स्पाइडर के। अच्छे खासे बड़े और ग्रो हो चुके हैं ये, अच्छे खासे बड़े हैं प्लांट, इसमें रनर भी आए हुए हैं, तो इसलिए मैंने बेबी प्लांट नहीं बोल सकती हूँ, ये कंप्लीट प्लांट हैं। ये मैच्योर प्लांट हो गए हैं क्योंकि इसमें रनर्स भी आ रहे हैं फ्रेंड। फ्रेंड, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लिया करिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। तो देखिए इस तरह से फ्रेंड मैं दो दूसरा इसमें लगाऊंगी ये स्पाइडर प्लांट। ये दूसरा मैंने पॉट तैयार कर लिया है और मिट्टी सबके लिए मैंने एक सी तैयार की है। ये बहुत अच्छी मिट्टी बनाई है, आपको देखने से लग रहा होगा कितनी भुरभुरी रेतीली टाइप की मिट्टी है, क्योंकि कोई भी कटिंग या कोई इस टाइप के जितने भी प्लांट होते हैं जिनको पानी ज़्यादा नहीं चाहिए होता है तो उनके लिए सैंडी सॉइल बहुत अच्छी रहती है। आप अपनी मिट्टी में सॉइल, अपने मिट्टी में सैंड ज़्यादा यूज़ करें, सैंड अच्छी क्वांटिटी में मिलाएंगे तो आपकी मिट्टी काफ़ी अच्छी रहेगी और आपके प्लांट्स भी हेल्दी रहेंगे। जो चिकनी टाइप की मिट्टी होती है उसमें पानी रुक जाता है तो उससे हमारे प्लांट ख़राब हो जाते हैं। मिट्टी ऐसी होना चाहिए जिससे जड़ें जो हैं आराम से फैल सकें, नीचे तक जा सकें और पानी भी जड़ों तक पहुंच सके। अगर पानी टाइट मिट्टी होती है तो पानी ऊपर ऊपर रहता है, नीचे नहीं पहुंच पाता जड़ों तक, तो कुछ टाइम बाद हमारा प्लांट जो है ख़राब होने लगता है और प्लांट मर भी जाता है पानी जड़ों तक पानी ना पहुंच पाने की वजह से। फ्रेंड ये देखिए दूसरा भी मैंने लगा कर तैयार कर दिया है। अभी एक और बचा है, उसको भी मैं किसी छोटे पॉट में लगा दूंगी क्योंकि वो छोटा सा पॉट है। ये देखिए बोतल का काट के मैंने एक पॉट तैयार कर लिया है और इस तरह से इसमें मिट्टी भर दी है और एक इसमें लगा दूंगी मैं स्पाइडर। ये देखिए स्पाइडर के प्लांट आसानी से ग्रो हो जाते हैं, लेकिन आप रनर से जो निकाल के लगाते हैं वो बहुत मुश्किल से ग्रो होते हैं। वो अक्सर गल जाते हैं, नीचे से ख़राब हो जाते हैं। पानी में तो अच्छे चलते रहते हैं, लेकिन जब हम लोग सॉइल में लगाते हैं तो वो ख़राब होने लगते हैं। अब ये वाले तो सही प्लांट हैं, मैच्योर प्लांट हैं, तो ये हो जाएंगे, ग्रो हो जाएंगे अच्छी तरीके से। ये भी लग गया, देखिए रेडी हो गया। देखिए इसमें भी रनर आया हुआ है, रनर निकल रहे हैं इसमें भी। ये देखिए ये भी रेडी हो गया है। अब बचा है मेरा मॉन्स्टेरा। मैं मॉन्स्टेरा की कटिंग को अब लगाऊंगी। इसके लिए मैं पॉट तैयार कर रही हूँ। देखिए ये काफ़ी बड़ा सा अच्छा पॉट है और इसमें मैंने होल पर जो है गिट्टियाँ डाल दी हैं और इसमें मैं थोड़े से पत्ते डाल दूँगी, नीम के पत्ते हैं ये। ये देखिए इसकी जो टाँसी होती है नीम की लकड़ी, ये नहीं गली है बिल्कुल भी। पत्ते तो थोड़े गल गए हैं लेकिन लकड़ियाँ वैसी की वैसी हैं अभी तक। ये देखिए आप देख सकते हैं मैंने कितनी सैंड ली है इसमें, अच्छी खासी क्वांटिटी में मैं सैंड यूज़ कर रही हूँ इस टाइम पर अपने सॉइल मिक्सचर में।
क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। ये देखिए हमारी मिट्टी तैयार हो गई है और मैंने इसको पॉट को फिल कर लिया है मिट्टी से। अब इसमें कटिंग लगाना है। मॉन्स्टेरा की कटिंग जो है फ्रेंड बहुत टाइम लेती है ग्रो होने में। काफ़ी टाइम लगता है रूटिंग आने में, इसमें बहुत जल्दी रूटिंग नहीं होती है, क्योंकि मैंने लास्ट ईयर भी लगाई थी मॉन्स्टेरा की कटिंग तो मैंने एक कटिंग, सिर्फ़ एक ही कटिंग लगाई थी उस टाइम पर तो वो कटिंग ऐसे ही इसी टाइप की कटिंग थी और उसमें पत्ते निकले हुए थे। पत्ते समेत मैंने लगा दी थी, कुछ पत्ते थोड़े से मैंने छोड़े थे, लगा दिया था। तो वो पत्ते मेरे सूख गए थे, उसके बाद ये खाली इसकी स्टेम बची थी तो वो लगी रही थी। वो करीब छः महीने के बाद जो है उसमें किल्ला निकला है, उसमें जो है ग्रोथ हुई है। छः महीने के बाद उसमें पत्ते आ गए हैं एक दो छोटे छोटे से। अब मैं उसको रिपोर्ट करने वाली हूँ। अभी तो ऐसे ही मेरे एक बड़े से बहुत सारे प्लांट्स के बीच में लगा हुआ है वो। अब मैं किसी टाइम उसको रिपोर्ट करूँगी तो आपके साथ शेयर करूँगी फ्रेंड। करीब छः महीने लग गए हैं उसको ग्रो होने में, उस कटिंग को। और अभी भी बहुत छोटा सा प्लांट है वो, छोटे छोटे सी लीव्स आई हैं उसमें, लेकिन हाँ वो हो गया है बस। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से मैंने इस कटिंग को इस पॉट में लगा दिया है। अब जो इसकी ये नीचे की जो स्टेम बची है, इसके मैं पीस करके इसी में गाड़ दूँगी उसे भी, ताकि कभी हो सकता है उसमें भी, क्योंकि उसमें नोड एरिया के पास में किल्ले निकले हुए हैं अभी से छोटे छोटे से फुटाव सा हो रहा है वहाँ पर, तो हो सकता है वो ग्रो हो जाए और हमारे और भी प्लांट तैयार हो जाएँ। हाँ तो देखिए फ्रेंड, ये हमारी कटिंग जो है मॉन्स्टेरा के लग गई है। ये मैंने इसमें लगा दिया है इसको। अब देखिए आगे बहुत वेट करना पड़ेगा क्योंकि काफ़ी लेट ये ग्रो हो पाती है, इसमें रूटिंग बहुत लेट होती है मॉन्स्टेरा में। अब ये देखिए इसकी जो बाकी बची हुई स्टेम है, तो जहाँ जहाँ पर से नोड एरिया है वहाँ से देखिए वहाँ से नई मतलब ग्रोथ इसमें हो रही है, छोटे छोटे से किले से आए हुए हैं और जड़ें भी हैं बनी हुई, तो वहीं पर से मैं जहाँ पर रूटिंग है इसमें वहीं पर से मैं इसको लगा दूँगी कटिंग को, तो शायद ये भी ग्रो हो जाएगी। ये भी उसी तरह से ग्रो हो सकती है जैसे हम लोग डाइफेनबेकिया के पीस करके जो है उसकी लकड़ी के लगा देते हैं, उसके स्टेम काट के लगा देते हैं तो वो ग्रो हो जाते हैं, इसी तरह से ये भी ग्रो हो जाएगा। ये देखिए आप लोग देख सकते हैं इसमें रूट्स निकली हुई हैं। ये इस तरह से जो है होल करके मिट्टी में और सही से इन जड़ों को जहाँ पर जड़ें हैं उतना हिस्सा जो है एक कम से कम एक नोड एरिया जो है अंदर चला जाए, अच्छी तरीके से मिट्टी में दब जाए। ये देखिए ये इस तरह से मैंने इसको लगा दिया है।
अब बाकी बची हुई दो स्टेम जो दो कटिंग्स हैं, उनको भी मैं लगा दूँगी मिट्टी में। अगर ग्रो होंगी तो हो जाएँगी ये तो मेरे दो तीन प्लांट्स बन जाएँगे इसके। ये देखिए, इसमें भी रूटिंग है, ये निकली हुई रूट्स हैं। यही रूट्स जो हैं पेड़ के ऊपर चिपकी हुई थी ये। यही वो रूट्स हैं जिनसे प्लांट अपना खाना पानी लेता है फ्रेंड, इन्हीं रूट्स के ज़रिए से। तो ये रूट्स जो हैं काफ़ी ज़रूरी होती हैं प्लांट में। अगर ये रूट्स हैं तो जो है ग्रो होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, सक्सेस होने के, कटिंग सक्सेस होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं फ्रेंड। दो मैंने लगा दी, एक और बची है, वो भी लगाना है फ्रेंड। ये इस तरह से जो है गड्ढा मिट्टी में करके, क्योंकि मिट्टी जो है गीली है फ्रेंड इस टाइम पर और सूखी हुई मिट्टी नहीं है, वरना सूखी मिट्टी में होल इस तरह से नहीं हो पाता है, गीली मिट्टी में आसानी से कटिंग लग जाती है होल करके। ये देखिए ये नोड एरिया है, इसको अंदर दबा देना है इस तरह से। ये थोड़ा टेढ़ा सा है लेकिन मैंने लगा दिया है, क्योंकि अगर ये ग्रो हो जाएगी तो मेरा एक प्लांट और बन जाएगा। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से ये कटिंग लग के रेडी हो गई है और पत्ते बहुत फैले हुए थे इधर उधर, काफ़ी जगह घेर रहे थे, तो इसलिए मैंने इनको जो है इकट्ठा कर दिया। फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching friends.